उत्राखंड में राश्टुपती शासन बरकरार है नेनिताल हाई कोट के फैसले पर सुप्रिम कोट ने इस्टे लगा दिया है 27 एप्तेल को मामले के अगली सुमाई होगी उत्राखंड पर सुप्रिम कोट के ट्वीट से कहीं खुशी कहीं गम का माहौल बीजेपी ने बताया साइब तो कॉंग्रेस बोली जीतेंगे हैं मंत्री इमरान हुसैन के फ्रेश्टा चार पर केजरिवाल सरकार घिर चुकी है दिल्ली हाई कोट ने नोटिस दिया है 27 एप्रिल तक हाई कोट में स्टेटेस रिपोर्ट देनी है पतंजली फूड एवं हर्बल पार्क की सुरक्षा CISF के हवाले कर दी गई है CISF के 35 जबान दिन रात पार्क की सुरक्षा कर दी पंचकुला में युवराज की चोखट पर हद्सा हो गया सिर्फ चूने भर से आठ साल के बच्चे पर निर्मान धिन बंगले का भारी भरकम लोहे का गेट गिर पड़ा आमरपाली ग्रुप में सोनी की धोनी की पत्नी साक्षी भी साज़ेदार है आमरपाली माही डिवेलिपर्स प्राइबेट लिम्टेड में उनकी 25 फीज़दी की भागिदारी है और जैनमे सिंहस्त का पहला शाही इसनान शुरू हो गया है एक अनुमान के मताबिक पहले ही दिन 50 लाख लोगों ने डुप की लगाई मैलाओं से अभद्रिता के मामले में गिरी मंतरी बाबुलाल गौर तलब किये गए सुत्रों के अवाले से खबर मिल रहे है कि शुरा सिंग चवहान ने सफाई मागी है अरुनाचल के तवांग में जमीन खिस्तकने से 16 लोगों की मौत हो गई सेना ने मोचा समाला हुआ है रहात और बचाव का कामचारी है शीर्डी में साई को चमचमाते हीरों का हार चढ़ाये गया अनजान भक्त ने गुप्त दान में 96 लाग की कीमत का हार दिया है चीन के एक स्कूल में खिल रहे बच्चे अचानक तूफान की चपेट में आ गए तूफान इतना खतरनक था कि इसने एक बच्चे को हवा में 10 फीट उपर उडा दिया सीरिया के काम शली में कुड़िश सीना और विद्रोही लडाकों के बीच लडाई चल रही है इसमें सीना ने 26 कुर्द लडाकों को मार गिराया प्रांस के कांस में आईस आईस के बरतियातं की खतरे को देखती हुए पुलिस ने मौक त्रिल किया कांस में कुछ दिनों बाद ही फिल्म फेस्टिबल का यजन किया जाना है फ्रांस के चैंप टू पाउल्ट में बार ओनर ने लूट की वारदात को बेफल कर दिया बंदोख धारी लुटेरे को बार ओनर ने उसी के बैक से माना रहे हूँ एकवाडोर में भूकम के बाद लोग खाना पानी और दवाईयों की कमी से जूच रहे हैं बेघर लोग अब अपनी जरुवत को पूरा करने के लिए मलवे में दबे सामानों को निकाल रहे हैं चीन के राज़दानी शंगाई में चोथे इंटरनेशनल टेक फेस्टिबल की शुरुआत हो चुके है इस एक्सपो में मानो रोबोट सबके आकरशन का केंद बना हुआ है गुरुवार की गिरावट के बाद एक बार फिर चांदिन ने रफ्तार पकड़ी है देशी विदेशी बाजार में भाव में तेजी जारी MCX पर भाव 300 से ज़्यादा चढ़ा विदेशी बाजारों में भी हरे निशान में कारोबार क्रूड में उतार चढ़ा रुख देखा जा रहा है उपरी स्तर पर विक्वाली बढ़ने से MCX कूड में गिरावट बढ़ी है उपरी स्तर पर मुनाफ़ा वसूली से सोया बेन की कीमतों में भारी गिरावट देखी गई वायदा में भाव पौने 2% तक तूटा विदेशी बाजार में कमजोरी कासर अधर देहा जाना गौर गिमतों में शान्धार तेजी का दौड जारी है वायदा बाजार में दो दिन में भाव करीब 6% उचला हाजिर में भी जूरदार खरीदार है एक्टिस दिबका पादुकोन और सुपरस्टार सलमान खान की जोड़ी फिल्म मेकर संजलीला भनसाली की अपकमिंग फिल्म में नज़र आ सकती है हौलीबुट फिल्म शेफ के हिंदी रेमेक में सायफ अलीख खान नज़र आ सकते हैं इस फिल्म को फिल्म मेकर राज कृष्ण मेनन बना रहे है शारुख खान ने एक इंटर्विव में बताया कि हाल ही में रिलीज हुई उनकी फिल्म फैन का सीक्विल नहीं बनाया जाएगा अक्टर सिधात मलहुत्रा और केटरिना कैफ स्टारर फिल्म बार बार देखो का फर्स्ट लुक आउट हो गया है अनुष्ट का शर्मा ने अपकमिंग फिल्म फिलोरी की शूटिंग शूरू करती है इस फिल्म में अनुष्ट के साथ पंजाबी एक्टर दिलचीत दो सान्च नसर आएंगा फिल्मेकर आर बालकी शारुक खान और सल्मान खान को एक साथ एक फिल्म में कास्ट करना चाते हैं हाला कि बालकी का कहिना है कि एक अच्छी स्क्रिप्ट की तलाश है अपकमिंग फिल्म अजहर के प्रमोशन के लिए अक्टर इमरान हाश्मी और प्राची देसाई मुंबई के एक रेडियो स्टेशन पहुंचे लेकिन रिल लाइफ के अजहरुद्दीन यानी इमरान हाश्मी रियल लाइफ के क्रिक्टर अजहरुद्दीन से जुड़े सवालों का जवाब ठिक से नहीं दे पाए अपने अपकमिंग प्रजेक्ट की शुटिंग से पहले एक्टर सैफ अली खान और करीना कपूर खान लंबी छुट्टी के लिए सुजे लेंड चले गए हैं हाली में दोनों को मुंबई के एरपोर्ट में देखा गया हर साल की तरह इस बार भी एशुरिया राय बच्चन और सुनम कपूर 69 कान फिल्म फेस्टिबल में हिस्सा लेने फ्रांस जाएंगी दोनों एक ही कॉस्मेटिक ब्रांट की एमबेस्टर है रादस्तान सूपर फास्ट का सफर यहीं तक